बारिशों का मौसम सामने खड़ा था, बाढ़ के भी अनुमान थे। एक व्यक्ति के पास घर में बहुत सारा मेवा पड़ा हुआ था, बहुत सारे ड्राई फ्रूट पड़े हुए थे। घर में कोई शादी हुई होगी, तोहफे में खूब सारा सामान आ गया। अचानक एक सुबह उसका पड़ोसी उसके पास आया और उस मेवा के, उस ड्राई फ्रूट के तीन गुना दाम उसको ऑफ़र कर दिए। वो तुरंत मान गया और सारा माल उसको बेच दिया। बारिशें ही बारिशें हो रही थी, सब घर डूब गए, लोग अपनी छतों में शरण लिए हुए थे। खाने पीने का सामान या तो खत्म हो गया, रसद या तो खत्म हो गई, बचा खुचा सामान सड़ गया, क्योंकि खाने का सामान कितने दिन तक चलता। बचा तो क्या बचा? ड्राई फ्रूट बचे, वो मावा बचा, वो मेवा बचा, लंबे समय तक चलने वाली चुनिंदा चीज़ें बची। जिस पड़ोसी को इसने तीन गुना दाम पर अपने ड्राई फ्रूट बेचे थे, उसी से पाँच गुना दाम पर थोड़े बहुत ड्राई फ्रूट उसने वापस खरीदे, अपने बच्चों को सहारा देने के लिए, अपना थोड़े दिनों के लिए गुजारा चलाने के लिए। दोस्तों, ज़्यादातर लोग यही गलती करते हैं, अपने फैसलों को कम समय के रिटर्न्स पर, कम समय में क्या मिल रहा है, आज क्या मिल रहा है, जल्दी से जल्दी क्या मिलेगा, उन बातों के दम पर लेते हैं। उनकी आँखें पास रखी चमकदार वस्तु से चुंधिया जाती हैं, उससे आगे वो फिर देख ही नहीं पाते, अपने भविष्य को देख ही नहीं पाते। मैंने बहुत से ऐसे लोग देखे हैं, कुछ सैलरी हाइक के लिए नौकरी छोड़ दी, जमी जमाई नौकरी छोड़ दी, स्टेबल नौकरी छोड़ दी, बड़ी कंपनी की नौकरी छोड़ दी, सोचा भी नहीं कहाँ जा रहा हूँ, हाइक मिल गया जी मेरे को तो। पचास परसेंट का हाइक मिल गया, तीस परसेंट का हाइक मिल गया, बीस परसेंट का हाइक मिल गया, और वहाँ जाके उनको रोना पड़ा। कंपनी बंद हो गई, कंपनी ने ले ऑफ कर दिया, नई कंपनी थी, वहाँ मैनेजर का व्यवहार बहुत खराब था, वो जॉब स्टेबल नहीं है, वर्क प्रेशर बहुत ज्यादा हाई है, क्योंकि पहले ये सब चीजें देखी ही नहीं, चार लोगों से पूछा ही नहीं। होता है ना ऐसा, आपने भी देखा होगा ऐसा होते हुए। सिर्फ सुंदरता देखकर एक इंसान के पीछे पड़ गए, रिश्ता बना लिया, रिश्ता जोड़ लिया, ना बात की, ना समझा, ना जाना, अट्रैक्शन में पागल हो गए। और कोर्ट में जब डिवोर्स के लिए लोग जाते हैं ना, ऐसे ही सुंदर इंसान की शक्ल देखना पसंद नहीं करते। दोस्तों, एक फैसले की कीमत तभी बनती है जब उसको लेने से पहले आप अपने पुराने भूत के अनुभवों का ध्यान करते हो कि क्या गलत हुआ था, क्या सही हुआ था, जो आज भी हो सकता है, और अपने आने वाले भविष्य का सोचते हो, लंबे समय का सोचते हो कि इस फैसले का क्या प्रभाव उस पर पड़ने वाला है। तब एक फैसला मजबूत बनता है, गहरा बनता है, भारी बनता है। वरना हर फैसला खोखला है, इंद्रियों से प्रभावित है, चकाचौंध से प्रभावित है, और आपको भविष्य में पश्चाताप ही देगा, दुख ही देगा। दोस्तों, इसलिए कहा जाता है कि जीवन का एक होलसम विजन रखो, जीवन को सतह से मत जियो, हर विषय से सोचो। अगर आपकी सोच भौतिक भी है, भौतिकवादी चीजों से, वस्तुओं से प्रेम भी है, तो भी आध्यात्मिक तरीके से भी सोचो कि किसी भी फैसले से भौतिकवादी चीज तो ही मिल जाएगी, पर आध्यात्मिक तौर पर मेरा क्या भला होगा, क्या सीखूँगा।
क्या मेरे उसूल कायम रहेंगे? क्या मेरे कर्म कायम रहेंगे? आज क्या मिलेगा लेकिन कल क्या मिलेगा? आज क्या मिलेगा लेकिन कल क्या चले जाएगा? कल किस चीज का नुकसान भुगतना पड़ेगा? या आज क्या खोएगा तो कल क्या मिल सकता है, कितना बड़ा मिल सकता है? या इससे सिर्फ रिटर्न्स का नहीं देखना, सीखें क्या मिलेंगी, किससे एक्सपीरियंस ज्यादा मिलेगा, ओवरऑल मेरे माइंड की ग्रोथ कैसे होगी। जीवन में हमेशा ओवरऑल प्रोग्रेस का सोचो दोस्तों, तभी उन्नति होगी। और साथ ही आपके वादे, आपकी वैल्यूज, आपके मॉरल्स, आपके उसूल, वो हर फैसले में, हर दिन में, हर काम में कायम रहने चाहिए। यहां तक कि मैं एक बात यह भी बोलूंगा कि ज्यादा ऑप्टिमिस्टिक होना भी सही नहीं है। ऑप्टिमिज्म को भी हमें थोड़ा सा पेसिमिज्म से, प्रैक्टिकलिटी से बैलेंस करके चलना है दोस्तों। ज्यादा आशावादी होना भी आपको अंधा कर देता है। आप ऊपर देखकर चलना शुरू कर देते हैं और गड्ढे नीचे होते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि निराशावादी बन जाओ, पर सोच को बैलेंस्ड रखो, अच्छे बुरे दोनों का सोच के चलो। आपकी इंटेंशन, आपकी सोच ये होनी चाहिए कि ये पूरी कहानी मुझे अच्छे से उसूलों के साथ, मजबूती के साथ जीनी है। अपनी कहानी का नायक बनना है, सही राह पर चलना है। मुझे अपने आज को भी संभालना है, अपने भविष्य को भी संभालना है, और जो भूत में गलत हुआ वो सिर्फ मेरी सीखें हैं, वो मेरे कर्मोदय थे, वो बीत गए, उनसे मैं मुक्त हुआ, और जो फल उनसे मिला है वो है जीवन भर के लिए सीखे कि आगे से वो कैसे ना हो। तो कसम खा लो कि कभी भी किसी भी एक चीज की चकाचौंध से मुझे अंधा नहीं होना, चारों तरफ का सोच के समय लगा के फैसला लेना है। हो सकता है एक पेड़ को आप आज ही काट दो तो उसकी लकड़ी आपको बहुत सारा पैसा दे जाए, आपकी आज की ख्वाहिशें पूरी हो जाएं, पर जो सालों साल उसमें फल लदेंगे, उनको खाकर उनको बेचकर जो आपको फायदा होगा, उसके आगे ही आज का फायदा कुछ भी नहीं है। फर्क सिर्फ सोच का है कि आप सिर्फ आज में देख रहे हो, पूरे भविष्य को निहार रहे हो, देख रहे हो, सोच रहे हो, समझ रहे हो। Thank you, all the best.